गुड मॉर्निंग क्लास 6, this is our English book, real English, a multi-skill language, code तो आज हम डिसकस करेंगे चेप्टर नमबर 8 की स्टोरी, नाम क्या था चेप्टर का, कैंडी, जेन, एंड प्रोफेसर, बोगल तो कल हमने इसकी now reading करी थी, आज हम इसकी detailed explanation देखेंगे तो start करते हैं, myths are stories based on tradition और legends तो myths क्या होते हैं, कहानिया होती हैं, जो की हमारे पूरवजों की देन होती है या हमें पीछे से सुनाई जा रही होती है, जिनको हम यकीन करते हैं जिन बातों पे हम यकीन करते हैं, they describe an event from ancient time or adventures of heroes, gods and goddesses, तो क्या बताते हैं myths कोई event जो की past time में, ancient time यानि की past time तो जो की पहले घटित हो चुकी हो, ऐसी घटना के बारे में बताते हैं या फिर कोई adventure, कोई heroic adventure हुआ हो, उसके बारे में बताते हैं adventure of heroes, gods and goddesses, जिन सब के बारे में बताते हैं तो जैसे कि अगर आप देखें, हनुमान भगवान की बहुत सारी stories आपने सुनी होंगी हैं ना तो वो क्या हैं, हमारे Hindu mythology में God भी कह सकते हो और heroic adventure की पूरी लंका में अपनी पूच से आग लगा दी अगर आप कहें कि मैं अपनी पूच से आग लगा दू एक बंदर क्या पूरी लंका को जला सकता है, कितना अजीब सा लगेगा सुनके पर फिर भी हम उस बात पे विश्वास करते हैं तो यही क्या होते हैं, myths होते हैं कि जो पहले घटना घट चुकी है उसके बारे में description देना myths through light on the society's lives and beliefs of olden times तो myths क्या करते हैं, throw light on यानि कि कि किसी चीज़ को focus में लेके आना, किसी चीज़ पर बल देना तो society की वहाँ कैसी society थी, कैसी लोग जीवन जीते थे और क्या-क्या लोगों का thought process था, उसके बारे में मैं समय बताती हैं Greek mythology is one of the most admired mythologies तो Greek mythology जैसे हमारी Hindu religion की mythology को हम क्या बोलते हैं Hindu mythology, Hindu dharma की जो परानी कताएं हैं, उसे हम Hindu mythology बोलते हैं इसी तरीके से जो Greek लोग हैं, उनकी जो stories हैं, उनको Greek mythology बोलते हैं उनकी कहानियों को हम Greek mythology बोलते हैं और Greek mythology काफी famous है आप English में बहुत सारी चीज़े देखेंगे जो कि हमने Greek mythology से ही pick up की हुई इसके अंदर बहुत सारे adventure भी हैं और history के बारे में भी काफी कुछ है Many popular phrases in today's language come from Greek mythology तो बहुत सारे जो popular phrases हम यूज करते हैं वो कहां से लिए गए हैं? Greek mythology से phrases क्या होते हैं? हमने discuss भी किया था phrase एक incomplete sentence होता है जिसका एक special meaning होता है ठीक है? कोई complete sentence नहीं होता है दो-तिन words जैसे कि मैंने बोला in a classroom Classroom में तो आप कहेंगे क्या classroom? Classroom में क्या? बहुत सारे question पूछ सकते हैं है ना? तो वो कोई complete sentence नहीं हुआ I am in the classroom तो अब ये complete sentence है कि मैं classroom में हूँ ठीक है? independent भी है तो जो independent ना हो incomplete sentence हो पर जिसका एक specific meaning हो उसे हम क्या कहते हैं? phrase कहते हैं आगे देखते हैं This is the story of a little girl Candy Jane तो ये एक छोटी सी लड़की की कहानी है जिसका नाम क्या है? Candy Jane who discovered the world of Greek mythology after her father compared her to one of the most famous mythical characters तो वो क्या करती है? who discovered the world of Greek mythology जो की Greek mythology का पूरा संसार मतलब कि बहुत कुछ उसके बारे में डूनने की कोशिश करती है या डूनती है after her father compared her to one of the most famous mythical characters तो किसके बाद डूनती है? जब उसके father उसे किसी एक mythological character के साथ compare कर देती है तो फिर वो उसके बारे में डूनती है अब हम परते हैं story little candy Jane was a very curious little girl of 11 तो little candy Jane एक बहुत ही जग्यासा भरी लड़की थी यानि कि उसको इतने ज़्यादा इच्चा होती थी कि हर चीज का जवाब उसको मिले उसके हर सवाल का जवाब उसको मिले और बहुत सारे सवाल वो पूछती थी सिर्फ वो 11 years की थी she always got into scraps and could not stay out of trouble वो हमेशा अपने आपको मुसीबतों में ढखे लेती थी मतलब वो इतने सवाल पूछती थी जिसकी कारण उसको किसी ना किसी मुश्किल का सामना करना पड़ता था and could not stay out of trouble और समस्याओं से अलग नहीं रहती थी यानि किसी ना किसी समस्या से गिर जाती थी अपनी हरकतों के कारण she loved to ask questions उससे सवालों को पूछना बहुत पसंथा सवाल पूछना उसे बहुत पसंथा and asked them so often that everyone got tired of her और इतनी जल्दी जल्दी वो इतनी लगतार सवाल पूछती है got tired of यानि कि tired of मतलब ठक जाना सब उससे तंग आ गई थे परिशान हो गई थे Candy Jane had an old neighbor who was a gardener Candy Jane का एक पुराना पडोसी था जो कि एक gardener था gardener क्या होता है माली था but everyone called him Professor Bogle पर सब उसे क्या बोते थे Professor Bogle because he loved to read तो Professor कौन होता है जो College में पढ़ाती है उनको Professor बोते है यानि कि जो काफी पढ़े लिखे होते है educated people तो क्योंकि वो बहुत जादा पढ़ना उनको पसंद था इसलिए सब उनको किस नाम से जानते थे Professor Bogle के नाम से He was the only person who could answer all of Candy Jane's question तो वही केवल ऐसे आदमी थे जो Candy Jane के सभी सवालों के जबाब देते थे One day Candy Jane's father said to her Candy Jane you are a Pandora's box तो एक दिन Candy Jane के father Candy Jane को कहते हैं कि Candy Jane तुम एकदम Pandora का box हो I never know what you are going to do next मुझे नहीं पता होता कि तुम अगले हीशन क्या कर दो मतलब कि इतने unexpected हो Candy Jane तुम कि हमें समझ में नहीं आता तुम कब क्या कर बैठो Curious Candy Jane looked up at her father तो जिग्यासा से भरी हुई Candy Jane उपर देखती है अपने father की तरफ and said और कहती है But father I am neither Pandora nor a box पापा ना तो मैं कोई Pandora हूँ और ना ही कोई box हूँ Her father rolled, rolled होता है दहाडना पर यहाँ आदमी तो दहाड़ेगा नहीं तो गुसे में वो चीखते हैं और confused Candy Jane ran out to see Professor Boggle who was reading in the garden तो confused यानि की समझ से इस कोई चीज हमें जब समझ में ना आती हो कुछ हमें समझ में ना है कि यह क्या हुआ तो बोखलाई हुई Candy Jane भागती हुई Professor Boggle को ढूनती है जो की गार्डन में पढ़ रहे होते हैं Professor Boggle, Professor Boggle, tell me who is a Pandora's box तो वो चिलाती है Professor Boggle, Professor Boggle मुझे बताओ कि Pandora का बोक्स कौन है My father called me a Pandora's box तो मेरे पिताजी मुझे Pandora का बोक्स कह रही है कौन है यह Pandora का बोक्स The professor looked at Candy Jane and smiled Professor Candy Jane को देखती हैं और मुस्कुराते हैं Child, it is not who, but what तो क्या कहते हैं Professor कहते हैं कि बच्चे कौन नहीं, क्या, कौन नहीं पुछो यह पुछो क्या है Come and sit while I tell you a story Come, आओ और मेरे पास बैठो जब तक मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूं आगे चलते हैं Many centuries ago, the Greeks believed in God who were like men, but very strong बहुत सदियों पहले Greek लोग यह विश्वास करते थे भगवान में Greek believed in God Greek ऐसे भगवान में विश्वास करते थे who were like men, जो की आदमियों की तरह थे but very strong, but आदमियों से बहुत ज़ादा शक्ती शाली थे they could change themselves into anything वो अपने आपको किसी भी चीज में बदल सकते थे mortal men, animals, plants और monster आदमियों में जो की नश्ट होते हैं यानि की मर जाते हैं ऐसे आदमियों में, जानवरों में, पेडों में या तेराक्षशों में बदल सकते थे said Professor Bogle ऐसा Professor Bogle बताते हैं, कहते हैं Their greatest God was Jews उनके महान भगवान कौन थे? Jews He was very angry with mortals because they used fire और वो आदमियों से बहुत नाराज थे क्योंकि आदमि किस चीज का इस्तिमाल करते थे? Fire, आपका Fire was stolen from Jews by another God called Prometheus तो fire चोरी हो गई थी Jew भगवान से दूसरे भगवान में चुराली थी जिनका नाम क्या था? Prometheus Jews ordered the creation of the first woman from clay तो Jew order करते हैं चिकनी मिटी से एक पहली woman को बनाने के लिए वो order करते हैं कि बनाई जाए एक महीला बनाई जाए मिटी से Her name was Pandora उसका नाम क्या था? Pandora And she was sent to the earth और उसे धर्ती पर भेजा गया Candy Jane eagerly looked at the professor और इच्छा बहुत ही excitement से इच्छुक होके Candy Jane किसकी तरफ देखती है? प्रोफेसर की तरफ देखती है Pandora was given a box Pandora को एक box दिया गया She was told never to open it और उसे ये कहा गया कि वो कभी भी उस box को ना खोले Now Pandora was given many good qualities along with curiosity तो Pandora को बहुत सारी अच्छी आदते दी गई अच्छाया उसके अंदर दी गई साथ में एक जिग्यासा के साथ With curiosity जिग्यासा भी उसको साथ में दी In fact, she was as curious as you are वास्तम में तो वो इतनी curious थी जितनी की तुम हूँ She was so inquisitive about the box that she opened वो इतनी ज़्यादा interested थी ये जानने में की box के अंदर क्या है कि उसने box खोल दिया Out of the box came all the evil in the world तो box में से सभी evil क्या होता है बुरी आत्माएं, बुरी शक्तियां डैत ये सब बहार आगए संसार में It is said that at the bottom of the box Only hope remain ऐसा कहा जाता है कि box के नीचे सिर्फ क्या बची थी उमीद, hope So, Pandora's box means to invite trouble तो Pandora के box का, Pandora का box क्या मतलब what? To invite trouble तो ये बात आपको भी याद होने चाहिए कोई भी आपको बोल दे Pandora's box You are a Pandora's box तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि वो आपकी तारीफ करके कुछ अच्छा नहीं बोल रहा हो क्या बोल रहा है Candy Jane, finished Professor Bogal तो Professor Bogal उसको क्या कहते है Pandora का box क्या होता है Invite trouble उसी बतों को बुलाना Candy Jane समझ में आया So, why did my father call me a Pandora's box Ask Candy Jane तो Candy Jane क्या पुश्ती है फिर मेरे father ने मुझे Pandora's box क्यों कहा Well, see, here little girl You are always asking questions देखो बेटा क्योंकि तुम हमेशा questions पूश्ते रहते हो You are also very curious about things और तुमें हर चीज़ को जानने की बहुत इच्छा है And this gets you into all kind of trouble और इसी के कारण तुम बहुत तरीके की मुसीबतों में फस जाती हो Candy Jane, you can get into trouble Even when you are eating तो तुम, Candy Jane, तुम तो समस्या में तब भी फस जाती हो जब तुम खाना खा रही होती हो So your parents and everyone else never knew what is going to happen next और इसी लिए ना तो तुम्हारे parents को और किसी को भी ये नहीं पता होता कि तुम आगे क्या करने वाली हो That is why your father called you a Pandora's box Said Professor Bobal और Professor Bobal क्या कहते है कि इसी लिए तुम्हारे father ने तुम्हें क्या कहा Pandora's box कहा Now I understand हाँ अब मेरी समझ में आया Are there more stories like these तो क्या इस तरीके की और भी कहानिया है Tell me some more Please Professor Bag Candy Jane Candy Jane बहुत ही मिन्नते करती है Professor की कि मुझे और इस तरीके की कहानिया सुनाओ Please I will tell you one more मैं तुम्हें एक और सुनाता हूं And others you will have to find on your own Said the Professor तो Professor कहते है ठीक है मैं एक कहानी तुम्हें सुनाता हूं और बागी की तुम्हें खुझ से दूननी होंगी Professor Long ago Midas Sorry Professor यहाँ पे complete हो गया था Long ago Midas was the king of Pacinus तो बहुत सालों पहले Midas कहा का king था Pacinus का He asked one companion Of Dionysus A god To grant him the gift of turning whatever he touched into gold तो he asked उसने क्या मानगा उसने भगवान Dionysus क्या बनेगा यह Dionysus भगवान से एक इच्छा मांगी एक उपहार मांगा कि जिस भी चीज़ को वह हाथ लगाए कौन? Midas जो king था कि वह जिस चीज़ को भी हाथ लगाए वह सोने की बन जाए Midas was granted his wish तो Midas की इच्छा को पूरा कर दिया गया So everything that king Midas touched food, water and flowers turned into gold तो जिस भी किसी समान को राजा Midas touch कर दे वो समान खाना, पानी, flowers सब कुछ वो किस में बदल जाता? सोने में बदल जाता He could not even eat food वो खाना भी नहीं खाते Then one day his daughter touched him and he was gloomy तो एक दिन उनकी बेटी ने उन्हें चुआ और वो उदास हो गई and he was gloomy तो वो क्या हो गई? उदास हो गई, gloomy क्या होता है? sad, दुखी हो गई guess what happened? तो क्यों दुखी होए होंगे? क्या कारण होगा इसका? देखते हैं she turned into gold तो वो लड़की सोने की बन गई sad candy Jane to the smiling professor तो candy Jane प्रोफेसर को कहती है क्योंकि प्रोफेसर कैंडी से बोलते हैं तो बताओ ऐसा क्यों हुआ होगा? तो candy Jane क्या रिप्लाइ करती है? कि वो सोने में बदल गई now a person who is always lucky is sad to have the midas touch explained प्रोफेसर बोगल तो एक आदमी जो की कोई बहुत भागिशाली आदमी होगा वो तो ये वेट करेगा कि उसको किसी तरीके से midas touch कर दे ताकि वो सोने का बन जाए है ना? तो ऐसा explain करा प्रोफेसर बोगल तो फिर कैंडी जेन पूछती है कि लड़की के साथ क्या हुआ after midas daughter was turned into gold he hated the power that he had asked for तो midas की बेटी जब सोने में बदल गई उसके बाद midas को अपनी इस power से नफरत हो गई और उनको ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आई कि जो उन्होंने power मांगी वो उनको बिल्कुल पसंद नहीं थी उससे वो नफरत करने नहीं he prayed to dianesis who told midas to wash himself in the river pactolus तो उन्होंने प्रात्ना की भगवान dianesis से जो की midas ने उन्होंने जो भगवान थे dianesis ने midas को बदाया कि वो अपने हाथों को pactolus river के पानी से धोले when king midas did so जब midas राजा ने ऐसा किया his power washed away उनकी जो शक्ती थी वो भी धुल गई and flowed into the river और river में बह गई and everything that midas had turned had turned into gold took its old form तो जिस भी चीज को midas ने टच किया था वो जो सोने की बन गई थी वो दुबार अपने पुरानी फॉर्म में बदल गई finish the process तो प्रोफेसर ने ये बार complete की suddenly candy jane started clapping and laughing तो अचानक से candy jane खुश हुई और उसने तालिया बजाई और वो हसने लेगी what is so funny little one quizzed प्रोफेसर वोगल तो प्रोफेसर वोगल उससे पूसते हैं कि इसमें इतना हसी वाला क्या है इतना मजाक्या क्या है छोटी सी गुडिया ओ प्रोफेसर so the story of king midas also tells us it is bad to want more things that we really need तो वो कहती है कि प्रोफेसर ये story राजा मिडास के जो story है ये हमें ये भी सीख देती है कि it is bad to want more things than we really need तो जिन चीजों के हमें वास्तम में बहुत ज़्यादा ज़रुरत है मतलब जिनको हमें हम जिनें सच में पाना चाहते हैं उनको बहुत ज़्यादा भी हमें नहीं मिलना चाहिए ठीक है ना ज़्यादा से ज़्यादा भी हमें इच्छा नहीं रखने चाहिए हमारी जो इच्छाएं हैं वो भी limited होनी चाहिए these old stories are so useful for our everyday situation तो ये जो पुरानी कहानिया है ये हमारे day rose की life के लिए बहुत ही important है यानि कि ऐसी कोई ना कोई गटना तो हमारी जिंदगी में होती ही रहती है तो ये कहानिया बहुत ही महत्वपुन है exclaimed candy jane तो candy jane ने ऐसा कहा smiling professor bogal reply तो हस्ते हमें professor bogal ने क्या जवाब दिया yes they are हाँ पेशक ये ज़रूरी है myths are stories about the past myths क्या है past की ही stories है past के बारे में कहानिया है sometimes they tell stories of the heroes of a culture and sometimes they are about imaginary people or creatures तो कभी-कभी ये कहानिया पुराने heroes की है जो महान आदमी हुए हमारे culture से related उनकी कहानिया होती है और कभी-कभार ये कोई imaginary यानि कि वास्तर में ऐसा घटा नहीं होता पर हम कोई imaginary people create कर देते हैं उनकी कहानिया हो सकती है और creature या किसी भी जीवगी हो सकती है through these stories we learn about the rules of the society इन कहानियों के माध्यम से हम क्या सीखते है society के rules की कैसे society में रहना है ये हम सीखते है and also the way they lived और किस तरीके से वो पहले के महान लोग जीए थे ये भी सीखते है every culture has its own methodology तो हर धर्म की अपनी अपनी कहानिया होती है that is so wonderful I want to know more said the excited candy Jane तो candy Jane बहुत खुशी के साथ कहती है कि ये बहुत शानदार है और मैं ऐसी ही और कहानिया जानना चाहती है candy Jane you go to the library and find out what our chills heal heraculine effort and hot as heads mean तो candy Jane तुम लाइबरेरी में जाओ और पता करो कि our chills heal क्या है heraculine effort क्या है hot as heads क्या है तो जैसे कि हमने अभी Pandora's box देखा था Pandora's box क्या होता है to invite trouble तो इसी तरीके से ये भी कुछ words है जिनके कोई fixed meaning है तो ये भी phrases है जो की Greek mythology में यूज के जाते हैं तो इनके बारे में आप पता करेंगे और अपनी notebook में लिखेंगी next class में में डिटेल में बताऊंगी पर अभी आपको ये अपनी notebook में write down करने है Candy Jane find Greek mythology so interesting that she went to the library to find the answer और Candy Jane इतनी ज़्यादा इच्छुक थी ये पता लगाने की Greek mythology के बारे में कि वो लाइबरेरी जाती है और इन questions ये जो questions प्रोफेसर ने Candy Jane के लिए छोड़ दी थे इनके जवाब डूनती है so this is all about our story कितनी interesting story थी और कितनी thoughtful इसके अंदर कितने सारे हमें message मिले कि हमें बहुत ज़्यादा needs हमारे demands बहुत ज़्यादा नहीं होने चाहिए जितना हमें मिले उतना ही उतने में संतुष्ट रहना चाहिए और कितनी जो interesting girl थी कैंडे जीन कितनी curious थी उसे हर चीज़ का knowledge चाहिए था तो इसी तरीके से बाकि सभी बच्चों को भी होना चाहिए कि उनके मन में ये इच्छा होने चाहिए कि हम सीख ले ऐसा ना हो कि भई हाई ये मुझे तो पढ़ना पढ़ेगा ऐसा उन्हें नहीं सोचना चाहिए चीख है तो ये हमारे स्टोरी थी नेक्स क्लास में हम इसका comprehension section discuss करेंगे तो आपको क्या करना है स्टोरी को दोबारा से read करेंगे जो यहां कुछ words है जिनके नीचे मैंने underline की है इनको आप ढूंडेंगे और इनके meaning ढूंडेंगे नेक्स से सर्च करेंगे और comprehension section खुझ से fill out करने की कोशिश करेंगे नेक्स क्लास में हम इसे discuss करेंगे So that's all for today Thank you and have a nice day